अब मैचिंग की पग बनाने के लिए मैंने एक बिल्कुल पतले गत्ते के ऊपर, ये मैं पूरी सर को कवर करने वाली पग नहीं बना रही हूँ, ये मैं हाफ कवरिंग पग बना रही हूँ। तो इसके अंदर मैंने चार इंच लंबी, चार इंच चौड़ी एक पट्टी ली है और एक इंच लंबी पट्टी ली है। इसमें मैंने जो बीच का पोर्शन है बिल्कुल दो इंच के ऊपर पौन इंच का रखा है और इसको ऐसे नीचे से गोलाई देते हुए शेप करी है। सेम शेप मैं बुकरम के ऊपर बनाऊंगी और सेम मैं कपड़े के ऊपर बनाऊंगी। और अब इन तीनों को मैं पेस्ट कर दूंगी साथ में। सबसे नीचे गत्ता, उसके ऊपर बुकरम और सबसे ऊपर मेरा वेलवेट का कपड़ा। अब मैंने एक छोटा पीस वेलवेट का लेते हुए उसकी कलगी बना ली है। उसको आगे पीछे आगे पीछे, जैसे आपने मेरी पिछली पग वाली वीडियो में देखा होगा, ये मैंने कलगी बना ली है और उसको धागे से अच्छे से लपेट लिया है। अब जो मेरा बेस है उसके ऊपर भी मैं अपना जरकन का और मोती का काम करूंगी। डिजाइन आप अपनी पसंद से बना सकते हैं, जैसा भी आप चाहें। ये देखिए, अब मैंने जो मेरा नीचे का बेस था उसके ऊपर पूरा काम कर लिया है। मैंने अपनी पसंद से डिजाइन बनाया, आप जैसा भी चाहें वैसा बना सकते हैं। और ये मैंने सिर्फ मैचिंग के लिए बनाया है क्योंकि मुझे सेम वेलवेट का कपड़ा, सेम मोती और सेम जरकन चाहिए थे। जो कलगी है उसके ऊपर मैंने कॉर्नर पे जरकन लगाया है और बीच में मोती पेस्ट किए हैं जो उनका उठा हुआ पार्ट था उसके ऊपर। अब जो इनकी बैक साइड है उसके ऊपर मैंने वो जो हमारा चिपकाने वाला कपड़ा आता है वो लगाया है। आपने बाजार की पग देखी होगी, उन पे भी यही लगे हुए होते हैं और ये मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल होता है। अब ये देखिए मेरी पग तैयार है। ये देखिए ये पीछे से चिपकाने वाला है, तो Kanha ji के सर के हिसाब से छोटा बड़ा हो सकता है। ये देखिए अब मेरी ये Dress और मैचिंग की पग दोनों तैयार हैं।
देखिए मेरे Bal Gopal कितना सज रहे हैं, कितना जच रहे हैं इस Dress के अंदर। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ये Dress आप बहुत जल्दी बनाने वाले होंगे। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई कमेंट्स या सजेशन है तो प्लीज़ मुझे लिखिए। Hare Krishna.